साथियों, नए भारत का निर्मान, बोल्ड रिफॉर्म्स, बीक इंफ्रासेक्चर और बेस्ट ट्रैलेंच से ही सम्भव है। आज सरकार के हर स्पियर में बोल्ड रिफॉर्म्स किये जा रहे हैं। एक़ॉनमिल स्पेस में GST और IBC जैसे रिफॉर्म्स किये गए। बैंकिंग सेक्टर में रिफॉर्म्ज और स्ट्रॉंग मैक्रो एकनोमिक फंडामेंटल्स के जरिये अर्थिववस्ता को मजबूर बनाया गया इसी तरह UPI जैसे कदमों के जरिये देश में डिजिटल रिवालूशन लाने की तैयारी की गई हमने पंदरा सो से जादा आउटडेटेड कानूनों को खत्म किया करीब 40,000 गेर जरूरी कंप्लाइंसिस को रद कर दिया यह हमने अनेको प्रावधानों को डी क्रिमिनलाइज भी किया हमने कॉर्परेट टैक्स की दरों को कम करने जैसे कदम उठाए है साथ ही फेस्टलेस एसेस्टमेंट जैसे सुधारों से ट्रांस्परंसी भी बढ़ाई है भारत में FDI के लिए नए सेक्टरों के दरवाजे खोले गए हैं भारत में ड्रोंस, जियो स्पेशल सेक्टर, स्पेस सेक्टर और यहां तक की डिफेंस सेक्टर में इन्वेस्टमेंट्स को अभूत पूर्वा बढ़ावा दिया जा रहा है साथिवो, रिफॉर्म्स के साथ साथ, इन्फरास्ट्रक्चर के ख्षेत्र में भी भारत बहुत तेज़ुई के साथ आगे बढ़ रहा है आधुनिक इन्फरास्ट्रक्चर के लिए भारत पहले से कहीं जादा स्पीड के साथ और बड़े स्केल पर काम कर रहा है आप एरपोर्ट्स का उदारण ले सकते हैं। भारत में बन रहे हैं। इसी तरह मेट्रो ट्रेन का दाइरा पांच सहरों से बढ़कर 20 सहरों तक फैल चुका है। हाली में लॉंच की गई नेशनल लॉजिस्टिक पालिसी विकास की रप्तार को बढ़ाने में और मदद करेगी।